हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 5.4 में क्वेश्चन नंबर 10 से आगे के। इससे पहले हमने कुछ क्वेश्चंस कर लिए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चेक कर सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 10 में हमारे को क्या कह रहा है, देखो भाई क्वेश्चन नंबर 10 में हमें सिंपल सी एक बात बोल रहा है कि if the ninth term of an AP is zero, एक एपी है उसकी नाइन्थ टर्म जीरो है, तो हमने कहा ए नाइन क्या है, zero, this is the ninth term. और अगर मैं ए नाइन को ए और डी की फॉर्म में लिखूं तो मैं इसको लिख सकता हूं A plus eight D is zero. कौन से कॉन्सेप्ट से लिख रहे हैं, ए एन के कॉन्सेप्ट से। Now prove that twenty ninth term is double the nineteenth term, कि ट्वेंटी नाइन्थ जो टर्म है वो क्या है, टू टाइम है नाइनटीन टर्म की। तो आप एक काम कर सकते हो, या तो ए नाइन, ए ट्वेंटी नाइन पता कर लो जो ये आनी चाहिए, ऐसा कुछ आना चाहिए, या फिर देखो भाई यहाँ पे एक नया कॉन्सेप्ट भी लगेगा, पहले मैं थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर मेरे पास ये है तो मैं यहाँ से ये बोल सकता हूँ बच्चा कि ए की वैल्यू क्या होगी, माइनस एट डी होगी, यस और नो होगी ना। नाउ अब मुझे एक बात बताओ, तो अगर मैं इसमें वैल्यू पुट करूँ ए ट्वेंटी नाइन पता करूँ तो मैं ऐसे लिखूंगा क्या, A plus twenty eight D, ये लिखेंगे ए ट्वेंटी नाइन को। अब आपको क्वेश्चन कह रहा है ए ट्वेंटी नाइन की वैल्यू क्या आनी चाहिए, two time of A nineteen आनी चाहिए। तो आपने क्या किया, ए की जगह माइनस एट डी पुट कर दिया, minus eight D plus twenty eight D. तो ध्यान से देखना ये कितना आ गया है, टेन डी आ गया है, सॉरी ट्वेंटी डी आ गया, कितना आ गया ट्वेंटी डी। ए ट्वेंटी नाइन कितना आ गया ट्वेंटी नाइन, ए ट्वेंटी नाइन आ गया ट्वेंटी डी। बट इस बात से तो कोई लॉजिक निकल नहीं रहा, तो हम यहाँ से इस वाली इक्वेशन से एक काम कर सकते हैं, can we write A twenty nine upon A nineteen is two. हाँ ये जरूर कर सकते हैं कि ए ट्वेंटी नाइन पता करें और ए नाइनटीन पता करें, तब जाके अगर टू आंसर आता है तब तो हमारा सही है, अदरवाइज हम थोड़ी सी गलती कर रहे हैं। तो हमने क्या कहा, A twenty nine upon A nineteen पता करना है, तो हम इन दोनों को लिख सकते हैं, this is A plus twenty eight D and A nineteen is A plus eighteen D, yes और नो। सिंस हमें अभी पता चला था ए की वैल्यू माइनस एट डी है, वो पुट कर देते तो आप लिखोगे minus eight D plus twenty eight D upon minus eight D plus eighteen D. बेटा ऊपर वाली वैल्यू को सोल्व करो, minus eight D plus twenty eight D है, तो can you write twenty D upon this is ten D, D से डी कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, आंसर क्या आ गया टू। अरे वाह लॉजिक है, मतलब जो इक्वेशन दे जरूरी नहीं है वैसा ही हम ला पाए। देखो ऐसा कब ला पाते, पहले आप ए ट्वेंटी नाइन पता करते, फिर ए नाइनटीन पता करते, फिर आप कहते कि ए ट्वेंटी नाइन की वैल्यू ए नाइनटीन टर्म का डबल आ रही है। बट यहाँ पे आपको एक ही रिलेशन गिवन है, उस रिलेशन से आप एक ही वेरिएबल में वैल्यू निकाल सकते हैं, दोनों वेरिएबल की वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर सकते, मीन्स ए और डी नहीं निकाल सकते हो। ओके, तो नाउ मेरे हिसाब से थोड़ा सा समझ में आया होगा हमें क्या करना था और क्यों करना था। मैं क्या के साथ क्यों भी समझा रहा हूँ तुम्हें। Now next exam question number 11, if 10 times the 10th term of an AP is equal to 15 times the 15th term, ओहो 10 टाइम्स करो 10 टर्म की, तो आपने कहा 10 times of 10th term of an AP is equal equal 15 times of 15 term, ऐसा है तो बताइए कि twenty fifth term of AP zero होगी कि ए ट्वेंटी फाइव क्या होगी, जीरो होगी। तो आपने कहा देखो इसका एक क्या कर सकते हैं, मैंने कहा इससे एक काम कर, ये वैल्यू जो है ना इसको सोल्व कर, इसको लिख सकता है ten into A plus nine D equals to fifteen into A plus fourteen D, लिख सकता है, बोले हाँ। और टेन को फाइव से काट टू टाइम और फिफ्टीन को फाइव से काट ले थ्री टाइम, तो ये बन गया टू और थ्री। देखो और टेन बाई फिफ्टीन आता, आप इसको कैंसिल करते तो टू बाई थ्री लिखते, फिर वापस क्रॉस मल्टीप्लाई करते, तो मैंने वो काम डायरेक्ट कर दिया। तो now I can write two A plus nine D equals to three A plus fourteen D. अब अगर हम इसको मल्टीप्लाई कर ले तो क्या होगा, two A plus eighteen D equals to three A plus four three जा twelve carry one forty two D. और थोड़ा सा सोल्व करते हैं, टू ए इधर ले आते हैं, एटीन भी इधर ले आते हैं, तो three A minus two A plus forty two D minus eighteen D is zero, ठीक है। और ये बचा ए प्लस का twelve minus eight is four and three minus one is two, twenty four D is zero. Okay, तो हमारे पास A plus twenty four D zero आया, और मैं बोल सकता हूँ A plus twenty four D को हम A plus A twenty five term बोल सकते हैं इज जीरो। अब इस पे एक शॉर्टकट भी अप्लाई होता है कि जिस टर्म का देखो टेंथ टर्म को टेन टाइम किया है, फिफ्टीन टर्म को फिफ्टीन टाइम किया है, दोनों का प्रोडक्ट इक्वल है। तो अगर दोनों का प्रोडक्ट इक्वल है तो इन दोनों का सम करने पे जो टर्म बनेगी तो that is A twenty five, वो ऑब्वियसली क्या होगी, जीरो ही होगी। ये शॉर्टकट भी है और बट आपका इसी टाइप का क्वेश्चन आपने देखा हो तो आपके जो एग्जाम का पेपर आया है सैम्पल पेपर उसमें भी आया है इसी टाइप का क्वेश्चन। तो अगर आप कंटिन्यू वीडियो देखते हैं तो बहुत बातें आपको यहाँ से मिल जाएंगी, ज़रूरी नहीं है कि हमें अलग से कुछ करना पड़े। बट ये है कि ऐसे वीडियो कौन देखता है यार कि rd Sharma देखनी पड़ेगी पूरी, ठीक है। बट कोई नहीं, समझ में आया कि नहीं आया मेरे को ये बता दो बस। नाउ नेक्स्ट, तो कुछ नहीं किया आपने ज़्यादा, बस जो बात हमें गिवन थी उसको सोल्व करते गए, देखते गए क्या करना है क्या करना है, अपने आप ही होता जा रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है। Now in a certain AP, कोई एक एपी है आपके पास और twenty fourth term is twice the tenth term. कोई एपी है, हमें नहीं पता है कोई एपी क्या है, उस एपी की फर्स्ट टर्म आपके पास ए है और कॉमन डिफरेंस डी है, तो उस टर्म की ट्वेंटी फोर्थ टर्म क्या है, इज ट्वाइस, वो ट्वाइस है किसका, टेंथ टर्म का। ओके ठीक है, प्रूव करो सेवेंटी, two term is twice the thirty fourth term, कि सेवेंटी टू टर्म जो निकालोगे वो क्या आएगी, ट्वाइस आएगी थर्टी फोर्थ टर्म की। ये फिर हमें कंफ्यूज करने के लिए कर रहा है। हमने कहा अगर ये बात हमें गिवन है तो हम इस बात से ऐसा लिख सकते हैं A plus twenty three D equals to two into A plus nine D, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? बोले हाँ लिख सकते हो। मैंने कहा ठीक है, इसको थोड़ा सा और सोल्व करते हैं तो A plus twenty three D equals to two A plus eighteen D आ रहा है, ओके। और सबको इधर ले आते हैं तो two A minus A plus eighteen D minus twenty three D is zero हो गया, और ये बचा ए माइनस और टू इधर थ्री इधर फाइव डी इज जीरो। तो आपने कहा यहाँ से मैं ए की वैल्यू निकाल लेता हूँ, फाइव डी आ रही है मेरे पास, क्या आ रही है, फाइव डी। अब मुझे इसको सोल्व करना है, तो मैंने थोड़ी देर पहले भी तुम्हें, अ, फॉर एग्जांपल टेंथ वाले या इलेवंथ वाले क्वेश्चन में हमने देखा था ऐसा सोल्व नहीं होगा, तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं A seventy two upon A thirty four, इनकी वैल्यू टू आनी चाहिए भाई। बोले हाँ, तो आप ए सेवेंटी टू को क्या लिख सकते हो, A plus seventy one D लिख सकते हो, अपॉन इसको लिख सकते हो A plus thirty three D equals to two आना चाहिए, बट हम यहाँ पे ए की वैल्यू क्या पुट कर देंगे भाई, फाइव डी पुट कर देंगे, तो five D plus seventy one D upon five D plus thirty three D, A की जगह फाइव डी पुट किया, ये हो गया seventy six D upon thirty eight D, और डी से डी कटा, थर्टी एट से सेवेंटी सिक्स टू टाइम कटा, तो इसका आंसर क्या आया, टू। तो हमारा एल एच एस किसके इक्वल आया, देखो यहाँ से L H S equals to R H S, yes और नो? अरे हाँ या ना तो बोल दो यार, हाँ आया है, क्लियर है ना? देखो फटाफट क्वेश्चन हो रहे हैं, अ, मैं भी देखो समझ रहे हो ना आप, मतलब भावनाओं को समझो, कुछ नहीं रखा है बाकी। Question number thirteen, the twenty six eleventh and the last term of AP are zero three and minus one by five. आपके पास कोई एपी की ट्वेंटी सिक्स टर्म दे रखी है आपको, इलेवंथ टर्म दे रखी है and last that is A N दे रखी है। ट्वेंटी सिक्स टर्म जीरो है, इलेवंथ टर्म थ्री है और जो लास्ट टर्म है उस एपी की वो माइनस वन बाई फाइव है। Find the common difference and the number of terms. बताइए इस एपी में नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, तो कॉमन डिफरेंस डी तुमसे पूछ रहा है और आपसे पूछ रहा है एन की वैल्यू। तो आपने कहा देखो भाई मैं अगर ए ट्वेंटी ए एन को लिखूं तो ए एन होता है A plus N minus one into D, that is my minus one by five. इससे तो मुझे अभी तक कुछ खास फर्क नहीं पड़ा, बट मैंने कहा अगर मैं ए इलेवन को देखूं तो इससे मुझे पता चल रहा है ए प्लस टेन डी की वैल्यू कितनी आ रही है, थ्री आ रही है। बोले ओके, और मैं अगर इस वाली वैल्यू को इसके नीचे लिखने की कोशिश करूँ तो मैं लिख सकता हूँ A plus twenty five D is zero. अगर दोनों इक्वेशंस को मैं माइनस कर लूँ तो माइनस माइनस और ये भी माइनस जीरो एक ही बात होती है, जी ये तो कट जाएगा। तो यहाँ से आ रहा है माइनस फिफ्टीन डी की वैल्यू आ रही है थ्री।
तो यहाँ से d तो पता चल गया है मेरा कितना आया है, थ्री बाय माइनस फिफ्टीन, जिसको आप बेसिकली बोल सकते हो माइनस वन बाय फाइव। मैं भी एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ, थर्टीन का आंसर में कुछ ऐसा ही आ रहा है क्या? Yes, minus one by five आ रहा है। अब मुझे पूछ रहा है एन की वैल्यू, तो मेरे पास ये एक एपी है, ए एन है, एनथ टर्म, बट इसके लिए मुझे ए भी चाहिए, तो मैं इस डी की वैल्यू इस वाली इक्वेशन में पुट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ आपके लिए। तो आपको गिवन है ए प्लस टेन डी की वैल्यू क्या है बच्चा, थ्री, डी की जगह minus one by five put करना है, तो A plus ten into minus one by five is three. इसको कैंसिल करोगे तो A minus two is three आ रहा है, तो ए की वैल्यू आ रही है थ्री प्लस टू इज फाइव। ठीक है, तो आपके पास ए कितना आ गया है, फाइव आ गया है, ए फाइव है और डी की वैल्यू कितनी है आपके पास, minus one by five. Since हमें एक बात पता है कि एनथ टर्म कितनी है इस एपी की, माइनस वन बाई फाइव, और ए एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, वो भी कितना है आपका माइनस वन बाई फाइव। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं थी, है ना, हमें बस ए और ए और एन निकालना है बस। पहले ए और डी तो तुम निकालते आ रहे हो, अभी एन के लिए बस उसने ए एन दे दिया आपको, ये ध्यान रखना है। ए कितना है five, N minus one into minus one by five is minus one by five. आपने कहा this is plus five minus one by five N plus one by five equals to minus one by five. अब ये प्लस वन बाई फाइव उधर जाएगा, कईयों का काटने का मन कर रहा है बट मत काट देना भाई, और फाइव भी उधर लेके चलते हैं, तो minus one by five N इधर बचेगा, उधर जाएगा minus one by five, plus नहीं आएगा, माइनस वन बाई फाइव दोबारा एंड माइनस फाइव। इन तीनों का एलसीएम ले लो, कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है, तो माइनस वन माइनस वन और माइनस के ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब ये जो वैल्यू आपकी ये minus one by five N के इक्वल है, तो फाइव से फाइव तो काट लेते हैं, तो माइनस एन की वैल्यू आ गई माइनस ट्वेंटी सेवन, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी सेवन। कितनी टर्म्स हैं उस एपी में, ट्वेंटी सेवन टर्म्स हैं। सबसे पहले आपको ट्वेंटी सिक्स टर्म दी है क्वेश्चन ने, इलेवंथ टर्म दी है और एनथ टर्म दी है। क्वेश्चन तुमसे बोला अगर मैं तुमको ये तीन चीजें देता हूँ तो क्या तुम मुझे उस एपी का डी निकाल के दे सकते हो और उस एपी में कितनी टर्म्स है that is N निकाल के दे सकते हो क्या? तो आपने कहा इजीली निकाल के दे देंगे, हाथ कर आगे अभी निकाल के देते हैं। नाउ नेक्स्ट देखो, the fourth term of AP is three times the first and the seventh term exceed twice the third term by one. दो बातें एक जगह ही मिक्स कर दी है, तो मैं दोनों को अलग अलग करने की कोशिश करता हूँ। The fourth term of an AP, AP की एक एपी की फोर्थ टर्म क्या है, इज है three times the first term, first term A होती है, And the seventh term exceed twice the third term by one. Exceed कर रही है twice the third term and one से, तो इसको मैं बोल सकता हूँ twice the third term and one, by one मतलब उससे एक ज़्यादा, कि किसी AP की सेवंथ टर्म ट्वाइस है थर्ड टर्म से और एक ज़्यादा भी है। तो आपने कहा ठीक है यार, क्या दिक्कत है, twice the third term by one, ठीक है। नाउ अब हम ए फोर को लिखेंगे a plus three d equals to three a, ये हो जाएगा three d equals to three a minus a, तो two a equals to three d, तो ए की वैल्यू आप यहाँ से कैलकुलेट करना चाहें तो थ्री बाई टू डी हो जाएगा। और इस ए सेवन को आप लिख सकते हो a plus six d equals to two time a plus two d plus one. इसको सोल्व करेंगे बच्चा two a plus four d plus one, यहाँ से आएगा ए प्लस सिक्स डी। सबको उधर लेके चलो तो two a minus a plus four d minus six d plus one is zero, तो ये बचेगा a minus two d plus one is zero. आपको क्या करना है, ए की वैल्यू पुट कर देनी, कितनी आ रही है three by two d minus two d equals to minus one. मैं माइनस वन को उधर ले गया, ठीक है। नाउ इधर मैं एलसीएम लूँगा, टू आएगा मेरे पास, तो आएगा three d minus four d equals to minus one. तो यहाँ से टू को उधर ले चलते हैं तो हो जाएगा माइनस डी ऊपर इक्वल्स टू माइनस टू, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई टू। आपसे डी की वैल्यू पूछा है क्वेश्चन ने, कौन सा क्वेश्चन है, फोर्टीन है क्या, हाँ डी की वैल्यू पूछा है, टू आ गया है। कॉमन डिफरेंस तुमसे पूछा है एंड फर्स्ट टर्म पूछे, तो ए की वैल्यू के लिए डी की वैल्यू इसमें पुट कर दो, तो आप बोलोगे सिंस ए की वैल्यू क्या है थ्री बाई टू डी, तो डी की वैल्यू टू पुट करेंगे तो three by two into two, तो टू से टू कटेगा, कितना आया थ्री, ए कितना आ गया थ्री। बस अब थोड़ा लैंग्वेज के साथ, लैंग्वेज पे खेलने की कोशिश करेगा आपके साथ, बट खेलना नहीं है, खेलने नहीं देना है, हम बहुत अच्छे प्लेयर हैं, हम पहले ही बॉल को हिट कर लेंगे, ठीक है ना। नाउ नेक्स्ट देखो fifteen, find the second term and the nth term of AP whose sixth term is twelve and the eighth term is twenty two. आपको फाइंड द सेकेंड टर्म पूछ रहा है एंड nth टर्म ऑफ एक AP पूछ रहा है, तो आपसे ए टू पूछ रहा है और आपसे ए एन पूछ रहा है। दोनों टर्म कब पता कर सकते हो, when you know about the A and D of AP। अगर आपको किसी AP का ए और डी पता है तो आप ये दोनों टर्म पता कर सकते हैं। उसने आपको कहा, अगर मैं आपको कहूँ कि इसी AP की सिक्स टर्म ट्वेल्व है और इसी AP की एट्थ टर्म ट्वेंटी टू है, तो बताओ ऐसा काम कर सकते हो? आपने कहा अब भी कर देते हैं, रुको जरा। तो आप ए सिक्स को लिख सकते हो a plus five d that is equals to twelve, एंड एट्थ टर्म को लिख सकते हैं A plus seven D that is twenty two. दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लो, माइनस माइनस माइनस, ये ए तो कट जाएगा, minus two D equals to minus ten आएगा और डी की वैल्यू आ गई बच्चा यहाँ से फाइव। डी फाइव आया, मन करे वहाँ पुट करो, तो मैंने कहा इसमें पुट कर देते हैं, ज़्यादा आगे क्यों जाएं। A plus five into five equals to twelve, तो A equals to twelve minus twenty five, तो ए की वैल्यू कितनी आएगी बताओ जल्दी जल्दी बताओ जल्दी। तो आपने कहा थर्टीन आ जाएगी माइनस के, ए आ गया माइनस थर्टीन और डी आ गया फाइव। अब आपको ए टू निकालना है, तो ए टू के लिए क्या लिखोगे, A two equals to A plus D होता है, first term plus common difference है ना, तो minus thirteen plus five that is minus eight, तो आपका पास ए कितना आया फिफ्टीन का, माइनस एट। ओके, अगर आपसे ए एन पूछ रहा है उसका फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, तो आपने कहा ए अभी अभी पता चला था माइनस थर्टीन है, प्लस एन पता नहीं, N minus one into D कितना है, अरे डी कितना है, डी डी फाइव है, और आपसे ए एन पूछ रहा है। Okay, nth term of AP, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, minus thirteen plus five N minus five, तो ये हो जाएगा minus eighteen plus five N, या फिर आप इस चीज़ को लिख सकते हैं five N plus minus eighteen, दोनों एक ही बात होते हैं, ठीक है। तो मैं देख लेता हूँ क्या लिखा है, फाइव एन माइनस एटीन लिखा हुआ है। बताओ कितना सिंपल सा क्वेश्चन है यार, टेंशन काहे ले रखे हो तुम लोग। चलो नेक्स्ट देखो question number sixteen, how many number of two digits are divisible by three. Two digits के नंबर थ्री से डिविजिबल कितने हैं? तो मैंने कहा देखो भाई, अगर मैं बात करूं टू डिजिट नंबर की, टू डिजिट नंबर्स कितने होते हैं पहले ये बता दो मेरे को बस। तो टू डिजिट नंबर्स कितने होते हैं वो तो नहीं पता, बट सर टेन से स्टार्ट होता है, फिर इलेवन आता है, फिर ट्वेल्व आता है, ऐसे करते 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 नाइन्टी नाइन तक चलता है काम। मैंने कहा ओके। अब वो तुमसे कह रहा है टेन से लेके नाइन्टी नाइन के बीच में टेन भी है और नाइन्टी नाइन दोनों इंक्लूड है, ये ध्यान से सुन लेना, इंक्लूड है एक्सक्लूड नहीं है। थ्री से डिविजिबल कितने नंबर है? तो आपने कहा अगर मैं टेन इस पहले नंबर का पता करूं तो टेन में मैंने थ्री का डिवाइड किया, कितने टाइम गया? नहीं जा रहा सर। तो मैंने कहा इलेवन में थ्री का डिवाइड जाएगा? बोले नहीं। ट्वेल्व में जाएगा थ्री का डिवाइड? यस, फोर टाइम जा रहा है। अब बोले सर ये छोटा नंबर था हमने पता कर लिया, बट अगर बड़ा नंबर होता तो कैसे पता करते? मैंने कहा देख, अगर आपको किसी नंबर का फर्स्ट नंबर पता है तो टेन बाई थ्री, तो टेन में थ्री का डिवाइड कर दो, थ्री थ्री जा नाइन, माइनस किया वन आया। अब ये क्वेश्चन आपको इतना कह रहा है कि इस टेन में अगर एक नहीं होता तो ये नंबर थ्री से डिविजिबल होता। हम कहे हम टेन से पीछे तो जा नहीं सकते, हमें आगे जाना है। तो बोले अगर इस नंबर में कितना कम पड़ रहा है, तो हमने कहा देखो ये इस नंबर में वन ही एक ज़्यादा है और हमें थ्री चाहिए, तो कितने की कमी पड़ रही है? दो की कमी पड़ रही है। तो इस नंबर में दो ऐड कर दो, तो हमने कहा टेन प्लस टू करने पे कितना आता है? ट्वेल्व। तो आपको पता चल गया पहला नंबर ट्वेल्व है और आपने डिवाइड करके भी ट्वेल्व ही निकाला था।
तो इसके बाद वाला तो आप ऑब्वियसली निकालो या नहीं निकालो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपने कहा लास्ट पता कर लेते हैं, तो मैंने कहा लास्ट अभी तो 99 है, उसमें 3 का डिवाइड कर लेते हैं, थ्री थ्री जा nine minus zero, next digit nine three, तो यहाँ पे 99 भी डिविजिबल है, तो ये एक AP बन रही है। That AP which is divisible by 3, AP collection of number which are divisible by 3 और 2 डिजिट नंबर्स है। तो हमें देखो सबसे पहले कह रहा है कितने नंबर्स हैं, तो आपको ये एक AP के अंदर ए पता चल गया 12 है, और डी हमेशा जिसका डिवाइड करते हो वही होता है ना, तो डी कितना है 3, मतलब 3 की टेबल में आने वाला नंबर्स हैं तो 12 से स्टार्ट है 99 तक। तो आप इसमें ए एन पता करने के लिए क्या लिखोगे, A plus N minus one into D लिखोगे। ए कितना है 12 प्लस एन पता नहीं माइनस वन इंटू डी कितना है 3, और ए एन लास्ट टर्म कितना है 99 है इस AP का। तो आप इसको लिखोगे 99 nine equals to twelve plus three N minus three, solve करो 99 इक्वल्स टू ट्वेल्व माइनस थ्री तो 9 आएगा पक्का, 9 प्लस थ्री एन, तो थ्री एन की वैल्यू हो जाएगी 99 माइनस नाइन, तो एन की वैल्यू हो जाएगी 90 by three, that is three three जा नाइन थर्टी। कितने नंबर हैं भाई, 30 नंबर है इसमें। आंसर कितना आ गया 30। घबराओ मत, थोड़ा सा समझ में आया, थोड़ा आगे वाले क्वेश्चनों में समझ में आ जाएगा। बट लॉजिक ये है कि जो बात वो बोले उस बात को पहले लिखो, उस बात में जिससे डिविजिबिलिटी की बात करें उस डिविजिबिलिटी वाले रूल के हिसाब से नंबर पता कर लो कितने हैं, ये नहीं बोल सकते हम, बट ये पता कर सकते हैं कि पहला नंबर उस AP का क्या होगा और लास्ट नंबर क्या होगा, इतना तो पता कर सकते हो यार, इतना तो हो जाएगा। चलो नेक्स्ट देखो फिर, an AP consist of 60 terms, एक AP के अंदर 60 टर्म्स है तो एन की वैल्यू 60 है, एक AP है जिसमें एन कितने हैं 60। If the first and the last term be 7 and 125, first term 7 है रेस्पेक्टिवली और लास्ट टर्म तो दैट इज ए एन कितनी है 125। फाइंड 32 एंड टर्म, 32 टर्म निकालनी है। तो आपने कहा देखो अब अगर आप कभी भी हमसे कोई टर्म निकलवाओगे तो उसके लिए हमारे को क्या चाहिए, ए चाहिए और डी चाहिए। ए हमारे पास है, अभी हमें बस डी ला दो कैसे भी। तो मैंने कहा ये डी लाने में हेल्प करेगा क्या, बोले हाँ, ए एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D. मेरे पास ए एन दे रखा है 125, ए दे रखा है 7 प्लस एन पता नहीं N minus one into D, but question ने तो एन बताया है 60 है, तो मैंने कहा पुट कर देते हैं, घबरा काहे रहे हो आप, 60 पुट कर देते हैं, एन तो 60 बोला है ना क्वेश्चन की 60 टर्म है, बोले हाँ। तो ये हो जाएगा 125 twenty five minus seven equals to fifty nine D, और इसमें से माइनस करेंगे तो ये आएगा एट इलेवन, है ना, इलेवन ही आएगा ना, वन हंड्रेड एट, हाँ, equals to fifty nine D, और डी की वैल्यू आनी चाहिए one hundred eighteen by fifty nine. तो ये मेरे हिसाब से तो टू आ रहा है, बट मैं एक बार फिर भी क्रॉस चेक कर लेता हूँ, पता नहीं यार गलती हो जाए कहीं। One eighty divide by fifty nine, yes two, तो डी की वैल्यू आ गई टू। तो आपने कहा अब भी तो मैं हवा में निकाल दूँ वन थर्टी टू, तो ये होगा A plus N minus one into D. A मेरे को बताया था क्वेश्चन ने सेवन, एन मेरे को थर्टी टू माइनस वन लिखना है और डी मेरे को लिखना है टू। तो इसको मैं लिखूंगा seven plus thirty one into two, और थर्टी वन टू ज़ा सिक्सटी टू होते हैं मेरे हिसाब से, seven plus sixty two that is sixty nine. इस AP की थर्टी टू टर्म क्या है, सिक्सटी नाइन, एकदम सही है, कोई लॉजिक नहीं, कोई दिमाग नहीं, कोई ज़्यादा खर्चा नहीं, ठीक है। मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि हर एक बात मैं बता पाऊँ कि क्यों ले रहा हूँ मैं, है ना, क्यों कर रहे हैं। अगर आपको वाई पता होगा तो मैथ बड़ी ईजी है तुम्हारे लिए, और वाई नहीं पता तो साथ में कोशिश करो, और कहीं डाउट हो तो कमेंट करो, अगली बार फिर और बेसिक से समझाने की कोशिश करेंगे आपको। नेक्स्ट देखो फिर, the sum of fourth and eighth term of AP is twenty four. अभी सम की बात की उसने, sum of fourth and eighth term, मतलब अगर आपने किसी AP की fourth term and eighth term का सम किया तो वो कितना आया, ट्वेंटी फोर आया। बोले okay. And the sum of the sixth and tenth term is thirty four. Sixth term को और टेंथ टर्म का सम किया तो आपके पास आया थर्टी फोर। बताइए फर्स्ट टर्म क्या है और कॉमन डिफरेंस क्या है उस AP का। तो हमने कहा ए और डी है वैसे तो, बट इस बात से क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं A plus three D plus, ये तो ए फोर लिख दिया, ए एट को क्या लिखूंगा, A plus seven D is twenty four. आप इसको सोल्व करोगे तो आएगा two A plus ten D equals to seven twenty four. Two common ले लो तो आएगा A plus five D equals to twenty four by two is twelve. ठीक है, मैंने टू कॉमन लिया और टू का ट्वेंटी फोर में डिवाइड कर दिया। किसी को नहीं समझ में आया तो मैं दोबारा लिख देता हूँ भाई, घबराने की ज़रूरत तो है नहीं, टेंशन मत लिया करो। ऐसा लिखा हुआ है, टू कॉमन लिया, फिर मेरे को टू का डिवाइड करना पड़ा तो ए प्लस फाइव डी की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फोर बाई टू, और मैंने यहाँ से लिख दी ए प्लस फाइव डी कितना है तुम्हारा ट्वेल्व। क्लियर है ना? अब मुझे एक लाइन ये भी लिखी हुई है, इसको मैं, इसको तो मैं आगे सोल्व नहीं कर सकता, मैं इसको ए सिक्स भले ही लिख दो, बट ए सिक्स मेरे से पूछा नहीं उसने। मैं इसको लिख सकता हूँ A plus five D plus A plus nine D is thirty four. तो यहाँ से भी two A plus fourteen D equals to thirty four आएगा। टू का डिवाइड कर देंगे तो A plus seven D is equals to seventeen आ जाएगा, और ये इक्वेशन इसके नीचे लिख देंगे A plus five D is twelve.
दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, माइनस माइनस माइनस, ये तो कट जाएंगे महाराज, ये आएगा two D equals to five, है ना, और डी की वैल्यू आ गई फाइव बाई टू। क्या डी की वैल्यू फाइव बाई टू आ रही है Anup sir? Yes, five by two आ रही है, ठीक है। अब मुझे ए पूछ रहा है तो मैंने कहा इसमें ही रख देता हूँ फाइव बाई टू डी की वैल्यू, या इसमें रखें, किधर ही रख लो, तुम्हारा मन करे उधर रख लो। तो आपने कहा ठीक है, ए प्लस फाइव डी की वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व है, तो मैं यहाँ पे डी की वैल्यू फाइव बाई टू रख देता हूँ, तो a plus five into five by two is twelve, तो एलसीएम लेंगे तो आएगा two a plus twenty five equals to twenty four. बेटा टू एलसीएम लिया, टू एलसीएम लेने के बाद टू को इस, सॉरी यार मैं थोड़ा ज़्यादा जल्दी बता रहा हूँ मेरे हिसाब से। अभी देखो मैंने सबसे पहले टू कॉमन लिया तो ये आया two a plus twenty five equals to twelve, और मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया तो बन गया two a plus twenty five is twenty four. ये उधर जाएगा तो टू ए की वैल्यू आएगी twenty four minus twenty five, तो ए की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाय टू। तो क्या ए की वैल्यू माइनस वन बाई टू आ रही है? एकदम सही आ रही है, एकदम करेक्ट आ रही है, करेक्ट। तो ये था हमारा आंसर क्वेश्चन नंबर एटीन का। नेक्स्ट देखो question number nineteen, the first term of AP is five and its hundred term is two hundred ninety two, वो भी नेगेटिव की। तो आपको फर्स्ट टर्म पता है फाइव है और हंड्रेड टर्म पता है माइनस टू हंड्रेड नाइन्टी टू, तो बताइए फिफ्टियथ टर्म क्या होगी? अरे क्या मजाक कर रहे हो आप, कहोगे देखो ए फाइव दे रखा है, इसकी वैल्यू लिखता हूँ, इसको मैं लिखता हूँ a plus ninety nine d is minus two hundred ninety two, five यहाँ रख दूंगा, फाइव प्लस नाइन्टी नाइन डी हो जाएगा, that is minus two hundred ninety two. Five क्यों रखा? क्योंकि ए की वैल्यू थी वो, ठीक है। नाइन्टी नाइन डी की वैल्यू जो होगी वो हो जाएगी minus two hundred ninety two minus five, ninety nine d is minus के टू हंड्रेड नाइन्टी सेवन, और डी की वैल्यू हम निकालेंगे तो minus two hundred ninety seven upon nine nine. अब मैं इसकी वैल्यू निकालूंगा, मेरे हिसाब से थ्री आनी चाहिए, और पर टू नाइन्टी सेवन में डिवाइड करेंगे नाइन्टी नाइन की, थ्री आ रही है, बट ना थ्री नहीं आएगी, क्या आएगी बताओ? माइनस थ्री आएगी। कंफ्यूज कर दिया ना मैंने तुम्हें। डी की वैल्यू क्या आ गई? माइनस थ्री। ए तुम्हें पता है, डी तुम्हें पता है, तो ए फिफ्टी क्या लिखोगे? A plus forty nine d लिखेंगे सर हम। ए कितना है? Five plus forty nine into minus three. अब मैं फोर्टी नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ और फिर माइनस लगा दूंगा, माइनस के वन फोर्टी सेवन, तो फाइव माइनस वन फोर्टी सेवन और ये आएगा माइनस के वन फोर्टी टू। इस AP की फिफ्टियथ टर्म क्या है? माइनस वन हंड्रेड फोर्टी टू। बताओ ज़्यादा मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा, समझ में आ रहा है? तो यार कंजूसी काहे कर रहे हो, लाइक वाइक कर दिया करो यार, शेयर वगैरह किया करो। और आप चैनल पे नए हो तो आपको पता ही है क्या करना है। नाउ ओ ट्वेंटियथ क्वेश्चन, दो पार्ट हमारे को गिवन है, मैं देख लेता हूँ दो ही पार्ट हैं, ज़्यादा है, दो ही पार्ट है, चलो कोई नहीं। Find A thirty minus A twenty, A thirty minus A twenty करना है, ठीक है। पहले थर्टी टर्म निकालो, फिर ट्वेंटी टर्म निकालो और AP पता करो। तो आपने कहा देखो इस AP की अगर मैं बात करूं तो ए है माइनस नाइन और डी कितना है? Minus fourteen minus minus nine, जिसको हम लिख सकते हैं माइनस फोर्टीन प्लस नाइन, और आप बोल सकते हो माइनस फाइव। अब अगर आप पहले ए थर्टी निकालते हो फिर ए ट्वेंटी निकालते हो, दोनों का सब्ट्रैक्शन करते हो तो क्वेश्चन बड़ा हो जाएगा, आंसर आएगा, मैं मना नहीं कर रहा, बट हम एक काम ऐसा भी कर सकते हैं कि हमें कह रहा है कि find the value of A thirty minus A twenty. क्यों ना हम इसको ऐसे लिख दें, ए थर्टी को मैं लिख सकता हूँ A plus twenty nine D minus A twenty को लिख सकते हैं ए प्लस नाइनटीन डी। अब थोड़ा सा सोल्व करते हैं, ये हो जाएगा A plus twenty nine D minus A minus nineteen D, ये हो जाएगा ए से ए कैंसिल और ये बचेगा टेन डी। अब बस ओनली डी की वैल्यू पुट करनी है, कैलकुलेशन कम हो गई, ten into minus five that is minus fifty. Answer कितना आ गया? माइनस फिफ्टी, माइनस फिफ्टी आ रहा है, यस। अब कई बच्चों का दिमाग कर रहा हो ये क्या कर दिया सर, शॉर्टकट बता रहे हो हमें। मैंने कहा रुक भाई, शॉर्टकट नहीं है, पहले तो मेरे को बता ए थर्टी निकालने का फॉर्मूला क्या है, that is A plus N और थर्टी माइनस वन, और इसको डायरेक्ट ट्वेंटी नाइन डी लिख देता हूँ, ठीक है। ए प्लस ट्वेंटी नाइन डी होगा, होगा कि नहीं होगा? हाँ। ए कितना है तेरा? Minus nine plus twenty nine into minus five, ऐसे लिखता, हाँ, माइनस नाइन माइनस ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी नाइन इंटू फाइव कर लेते हैं, twenty nine into five minus के वन फोर्टी फाइव, और इसमें भी, अ, नाइन प्लस कर देते हैं, माइनस के वन फिफ्टी फोर। ये तेरा कितना आ गया? माइनस का वन फिफ्टी फोर आ गया, कौन? ए थर्टी। चल ए ट्वेंटी पता कर, तो आपने कहा ए प्लस नाइनटीन डी कर दो, मैंने कहा ठीक है, minus nine plus nineteen into minus five, तो नाइनटीन इंटू फाइव कर लेते हैं, nineteen into five ninety five, तो माइनस नाइन माइनस के नाइन्टी फाइव, ये आपका आपका गया वन हंड्रेड फोर, माइनस का वन हंड्रेड फोर। अब आपसे क्वेश्चन कह रहा है A thirty minus A twenty, यही कह रहा है, तो आप कहोगे माइनस के वन फिफ्टी फोर माइनस के माइनस वन हंड्रेड फोर, तो इसको सोल्व करेंगे minus one fifty four plus के वन हंड्रेड फोर, तो बता मेरा आंसर क्या फिफ्टी आ रहा है माइनस का, तो यही निकाला है क्या मैंने, कुछ अलग थोड़ा निकाला है, क्लियर है। चलो अब इतना दिमाग दूसरे वाले क्वेश्चन में मैं नहीं लगाऊंगा, तो मैं बस डायरेक्ट समझा रहा हूँ। अब बताओ इसमें ए क्या है, कैपिटल ए, ठीक है, पहला टर्म क्या है, ए है, और डी क्या है, क्योंकि स्मॉल ए लिखा हुआ है, तो डी होगा second term minus first term. हम इसको लिखेंगे A plus D minus A that is D. A A है, डी डी है। अब मुझे बताओ A thirty minus A twenty निकालना है, वो क्या होता है, टेन डी होता है, क्या होता है, टेन डी, टेन डी, ये आंसर क्या आता है, टेन डी, और यहाँ पे कैपिटल डी आएगा, बस क्या आएगा, कैपिटल डी। नहीं समझ में आया, पक्का नहीं आया, कैपिटल डी, तो आप लिखोगे आंसर आ गया टेन डी, आंसर मेरा तो आ रहा है टेन डी, अब तुम्हारा क्या आ रहा है मुझे नहीं पता। अब देखो कैसे, थोड़ा सा और समझाने की कोशिश करते हैं भाई। देख डी एरा ए एरा, आपको अगर A thirty minus A twenty लिखना है तो ए थर्टी को क्या लिखोगे, capital A plus twenty nine D capital minus A twenty को क्या लिखोगे, A plus nineteen capital D. Bracket open करोगे तो A plus twenty nine D minus A minus nineteen D. अब देखो ए से ए कटेगा, ट्वेंटी नाइन में से माइनस नाइनटीन करेगा तो टेन डी आएगा, और तेरे पास इस कैपिटल डी की वैल्यू कितनी है, इस कैपिटल डी की वैल्यू है स्मॉल डी, पुट कर दे तो क्या आएगा टेन डी। यही पूछ रहा है वो कि इसकी वैल्यू क्या आ रही है, तो आप कहोगे टेन डी आ रही है। ओके, तो ये थे हमारे क्वेश्चन नंबर इलेवन से लेके ट्वेंटी तक, सॉरी टेन से लेके ट्वेंटी तक। और फर्दर क्वेश्चंस को हम फर्दर वीडियो में करते हैं। अ, थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी इसलिए वीडियो लेट आ रहे थे, बट कोशिश कर रहे हैं कि आपका कंटिन्यू वीडियो आ जाए। और ऐसे ही पढ़ते रहो, कोई डाउट आए तो कमेंट करते रहो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक best of luck and thank you for watching the videos.